हम जो स्टार्ट करने वाले हैं वह आपका है क्या objectives of business firm ठीक है second topic second class of economics first class में हमने economics की बारे में पढ़ लिया अब हमें डिस्कस करने की business firm के क्या-क्य objectives है ठीक है business firm अभी बताओ पहले तो यह क्यों सा नीचर माइक्रो मैक्रो माइक्रो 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 होगी ना एक लापन्दा ले रहा डिसीजन माइक्रो नीचर में होगी ठीक है उसके बाद देखी वही बिजिस्स फर्म आपकी होगी माइक्रो अब इसके क्या-क्या objective है तो स दूसरा इसी के regarding हमने बना रहे है alternative objective अब प्रोफिट और alternative objective बनावा क्या-क्या objective हो जकते हैं तो पहले हम प्रोफिट के बारे हम पुछेंगे पहले तो हम पढ़ेंगे what is the concept of profit concept of profit profit की concept क्या है अब देखेंगे कैसे सबसे पहले हम देखो बात करते हैं concept of accounting profit देखो accounting का मतलब क्या है हमने पढ़ा है accounting का मतलब क्या होता है हम accounting में सिर्फ उन चीज को record करते हैं जो जो क्या है quantitative measurable है money measurement concept जो कही है है आप लिखते हो 100 kg आपने शोल्ड किया यह एक अकाउंट लिखा नहीं जाएगा आप लिखाओंगे प्राइस क्या थी उससे कितना अमाउंट रिशीव हुआ तो वह आपका यहां पर आ जाएगा ठीक है तो क्या हुआ आपका accounting profit जो होता है वह क्या record करता है only accounting cost and revenue है ना accounting cost मतलब चूसको आप record कर सकते हो जो record करने लाइक है ठीक है तो इस क्या coding जो आपका profit होता है वह क्या होता है total revenue minus में total cost जो आपकी matching concept भी कहते हैं आप समझते ही चलना accounting की कुछ और concept भी पहली बात हमने क्या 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 कि हम सिर्प उन कोस्ट को record करते हैं जो आपकी actual में मतलब pay की गई है out of pocket cost explicit cost दूसरा आपना revenue वही record होंगी जो आपने मिले हैं ठीक है तो एक तो यह चीज़ समझो आप total revenue minus में total cost और इसको आप लिख सकते हो total revenue minus में explicit cost explicit cost कौनची होती है जो business से बाहर cash के रूप में बाहर pay की जा रही है पैसे के रूप में बाहर जा रही हो वो कौनची होगी आपकी explicit cost आई बाहर समझ में explicit cost का मतलब out of pocket cost इसको और मैं क्या बहुत सकता हूं out of pocket cost out of pocket cost का क्या मतलब है ऐसी cost जिसको आपने बाहर पे किया है for example आपने rent पे किया बाहर दिया यह आपकी explicit cost है ठीक है आपने मालों कोई machinery purchase की बाहर पैसे दी यह भी आपकी explicit cost क्योंकि इससे पैसा बाहर गया है तो वह accounting profit में आया कि total revenue minus में total accounting cost यह explicit cost यह concept है किसकी accounting profit की बिलकुल आपको समझ में आ गई होगी है दूसरा है आपके पास economic profit कौनसा profit आपका economic profit economic profit में देखो जहां से सुनना economic profit में total revenue में से explicit cost तो गटाएंगे explicit cost इसके अलावा हम जो deduct करेंगे वो करेंगे implicit cost अब implicit cost क्या होती है economy profit calculate करने एक बिल्डिंग एक बिजनिस है उस owner के ही घर में चल रहा है उसकी कुछना को sacrifice कर दिया कि इसने क्या कर दिया sacrifice कर दिया कि जैसे मालोग वह अगर रेंट पर देता तो दस जार रुपए आते आप लेकिन आप नहीं आएंगे तो दस जार रुपए उसके लिए implicit cost होगी और किसकी होगी implicit cost उस business को चलाने की बात समझ में आईए दूसरे को किराया पर देता तो पैसा आता लेकिन अभी नहीं दिया उसको लोस होगा मतलब उसको क्या हो लोस को नहीं है उसे sacrifice कर दिया जिसको आप का बोलते हो opportunity cost बोलते हो न ऑपरचनेटी कोस्ट क्या होथ ही बताने एक बार online student बता ओंपरचनेटी कोस्ट क्या होती है आब बताओ cost of second best alternate की अच्छा मेरे दियान से सुनना यह Michener जो विलडिंग ऐ ठीक यह जो इसमें आपका ब्रदी इस बिल्डिंग में चल रहा है अगर यह इस एक्स पर्शन को यह बिल्डिंग देता तो इसको इसके दस हजार रुपए रेंट के रूप मिलता पहला उप्शन है इसके पास यह ठीक है बी ऑप्शन यह है अगर यह इस बिल्डिंग को किसी वाई पर्शन को देता तो यह इस और आपके पास option है 15,000, option A, B option है आपके पास कि वह आपका 10,000 और C option है 25,000, और D कुछ है यह नहीं, देखो आपके पास concept क्या है, कि एक business है, उसने अपनी ही building में चला दिया, लेकिन यह अपनी building, X को देता तो 10,000 रुपे देता इसको, और Y को देता तो 15,000 रुपे देता, अब मेरा question है, कि opportunity cost के लिखा, second batch alternate की cost होती है, अब मुझे 10,000 रुपे, 25,000 रुपे, आप लोग बताए, online student, ठीक है, very good, आपको न सिर्फ second best देखना है, अब second best क्या आपके पास, 15,000 रुपे, इस 15,000 को sacrifice करके, आपने first best तो यह हो गया, first best तो यह हो गया, second best यह हो गया, third best यह, इसके लिए opportunity cost होगी यह, और इसके लिए होगी यह, लेकिन हमें तो सिर्फ second पर जाना, third पर नहीं जाना, तो यह किसको include करता है, यह करता है, सिर्फ second best देखना हो, ठीक है, तो यह जो cost है, इसको जो 15,000 रुपे मिलने थे, और जो अभी नहीं मिले, वो आपके क्या हो गई, implicit cost, आई बात समझ में, तो जो economic profit है, वो total revenue में से explicit cost तो जाएगी, जाएगी, इसके लाबा क्या जाएगी, implicit cost भी जाएगी, क्लियर होगी बात आपको, हाँ यह online student के लिए रहे बात, हाँ जी, तो आप उदे को इसको ऐसे लिख सकते हो, total revenue माइनस में, total cost, इसको आप बोल सकते हो, accounting profit, accounting profit है ना, और दूसरा आप बोल सकते हो, total revenue माइनस में, इसको total cost की, total cost की ने, इसको आप ऐसे लिखो, total explicit cost, ठीक है, total explicit cost लिख लो, explicit cost, ठीक है, total revenue माइनस total cost, जिसमें आपने लिख लिख लिया, explicit plus में implicit, यह आपका हो गया, economic profit, ठीक है, और दूसरा तरीका क्या है, accounting profit, मैं से क्या deduct कर दूँ मैं, कि आपके पास, economic profit आजाए, बताओ भई, क्या deduct करूँ, accounting, आप यहां में से मैं घटा सकता हूँ, क्या deduct कर सकता हूँ, implicit cost को, बिल्कुल ठीक है, ना, ठीक है, और यह, economic profit में, implicit cost को add कर दे, तो यह क्या हो जाएगी, आपकी, accounting call, इसी को, जो ही आपकोने निकाल आई, economic profit को, इसको बोलते है, pure profit, also called, pure profit, ठीक है, क्या बोलते है, pure profit, तो यहां तक कोई doubt है, तो बताइए, नहीं, आगे हम पढ़ रहे हैं फिर, ठीक है, opportunity cost दोनों को include करता है, आपकी implicity भी हो सकती है, और आपकी explicit cost भी हो सकती है, जरूरी नहीं है, कि आपकी implicit cost ही opportunity cost हो, one is the part, यह आपका कह, एक part है, आपका opportunity cost का, समझे मेरी बात को, अभी यहां पर आपने क्या किया, कि इसने खुद की building, जो थी, उसने क्या कि खुद की building, खुद use कर ली, है ना, और वो implicit cost होगी, अब मेरे पाद दूसरी चीज़ देखना, दो option आए आपके पार, अब दूसरा option कहता है, 15,000 पर मिल रहे हैं, एक दूसरा 10,000 पर मिल रहे हैं, अब उसने 10,000 को sacrifice कर दिया, 15,000 के लिए, अगर वो दूसरे को किराये पर दे रहे हैं, अब यह क्या होगी, explicit cost होगी, ज्यान से समझो, 15,000 मिल रहे हैं, 10,000 को sacrifice कर दिया, बात समझे नहीं, तो opportunity cost आपकी implicit भी हो सकती है, और आपकी explicit भी होगी, और समझे मेरी बात को, अब यह निशा हो, तो यह नहीं कि opportunity cost हमेशा implicit cost होगी, दोनों हो सकती है, ठीक है, उसके बाद देखो आपका, आई, theory of profit, theory of profit में आपके पास आई, सबसे पहले theory, Walker, theory of profit, ज्यान से पढ़ना आप पहली बार पढ़ रहे होंगे, साहिए, किसने पढ़ाई है, Walker, theory of profit, पढ़ाए, ठीक है, ठीक है, और rentability, rentability theory, देखो भई, क्या कहती है, वोकर की theory, क्या कहती है, rent theory बोल सकते है, इसको आप, rent theory of worker, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, क्या कहती ही theory वाय ö, देखो आपके पास यह गर है, जो Guruguram में है, ठीक है, एक आपका घर है जो Delhi में है और एक आपका रोतक में है, और एक गर आपका किसी गाओं में है मालो ठीक है कि जगाओं को और गुरू गुराम में जो आपकी जगाह है कि वहाँ पर रहेट आपको पता है बहुत हाई होते हैं लोगों की तो गुरू गाम वाले की सब डेली में भी आच्छा रेंट मिलेगा क्योंकि डेली में है रोड तक मिले लेकिन सारे अलग-अलग होंगे ठीक बात ही बात समझ मैं आ रही है यह तोरिय अब जैसी जगे होगी जैसी आपकी location होगी या land की ability होगी building की ability होगी उसी तरीके के उसको rent मिलेगा same इसी तरीके से वोकर theory क्या कहते है हम पढ़ क्या रहे है theory of profit इसने का जैसा entrepreneurship की ability होगी वो उतना ही ज़्यादा profit कम आएगा यह क्या क्या ability अब बढ़ किस पर आया ability अगर आपकी land की ability है वो अच्छी है तो आपको क्या मिलेगाoint ज़्यादा मिलेगा आपको एबिलिटी कम है तो कम मिलेगा इसी तरीके से जो एंटरपेनर्शप है businessman है उसकी जितनी ज़्यादा ability होगी उसको उतना ही ज्यादा profit कम आएगा और जितनी कम ability होगी उतना ही कम profit कम आएगा तो यह क्या थी आपकी Walker थेहोरी सेकंड जो आपकी थेहोरी है वह कौन सी है Clark वह Walker की थी rent ability वाली और यह थी Clark dynamic theory of profit Clark क्या कहती है Clark की थोरी देखो यह कहती है यहां वर्ड क्या लिखा है dynamic वर्ड क्या लिखा है dynamic dynamic का मतलब का होता है गती शील चेंज और चेंज देखो भई एक वर्ड होता है static static का मतलब बहुत स्थिर्ष और अच्छे dynamic का मतलब बहुत चेंज आना ठीक है आप देखो बात क्या आई कि विकोज ओफ environment dynamic है environment dynamic है और जो dynamic environment में अपने आपको अर्जेस्ट कर पाता है वह उतना ही ज्यादा profit कमाएगा अगर सारी चीजे स्टैटिक होती ना स्टैटिक है तो सारे के सारे एंट्रेश्ट सेम प्रोफिट कमाएगा लेकिन dynamic में किसने क्या का कि रिस्क होता है रिस्क को जो मैनेज कर पाएगा वह जो जितना मैनेज कर पाएगा उतना ही ज्यादा प्रोफिट कमाएगा बात समझ में आरी मैं क्या बता रहा हूं डायनेमिक एन्वार्मेंट के साथ अर्जेस्ट होगे तो प्रोफिट ज्यादा कमाऊगे और अगर नहीं अर्जेस्ट हुए तो टाइम के साथ साथ आपकी पॉपॉलेशन भी चेंज हुई है फेक्टर प्रोडक्शन भी चेंज हुआ है कंडिशन भी चेंज हुए जैसे कोवीड आया कोवीड में जिस ने अपने आपको मैनेज कर लिया वह सारे सक्सेस्ट फुल हुए और जो नहीं मैनेज कर पाए वह आउटो पर मार्केट होगे आउटो कंपेटिशन होगे तो यह पाए ले रिस्क थोरियो प्रोपिट और रिटन में कैसा होता है वहीं ह oni जितना लेको यह अउट नहीं ज्यादा किया होगा आपको आपके Profit Depends करता है किस पर ? Risk B Earring Capacity पर क्या कहता है ?ॹण जो जवी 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 जादा रिश्क उठाएगा वह उथना आपके profit कमाएगा यहां पर क्या बता है ? nee आपको हाईले ने का कि जो जितना रिस्क उठाएगा उतनी ज्यादा आपका प्रोफिट कम आएगा ठीक है फूर्थ हेरी आए आपके नाइट थेओरी और प्रोफिट नाइट थेओरी और प्रोफिट इसने क्या किया इसका थोड़ा सा एक्स्टेंसरिंशन ले लिया जिसने नयट्ट ओर्थ थोह रिसक है उसके दो पारट़ बना दिया देखो 10 कों कोंसे बना दिया अपने एक बना दिया गैलकुलेबल एक जिसको आप कैल कॉलेड़ कर पाए और एक होता है incalculable is जिसको आपने आप calculate नहीं कर सकते हैं ठीक है अब नाइट नहीं क्या का नाइट नहीं का कि यह कैलकुल कैलकुलेबल इसको तो सभी नहीं calculate कर लिया सबने अपने आपको manage कर लिया इसकी according ठीक है लेकिन incalculable जैसे कोविड की situation थी लोगोंने manage नहीं मतलब पता नहीं था इसमें जिसका management अपने आप fit बैठ गया उसने अपने आपको manage करा दिया तो उसको ज़्यादा profit कमाएगा as compared to as compared to जो मैनेजर नहीं कर पाए ठीक है इसका क्या होगा यह आपका profit को आपको आगे लेके चलेगा द्यांसिस नो नाइट थोरी ने क्या का नाइट कहता है कि profit जो हता हो depends करता रिस्क पर लेकिन रिस्क दो पार्ट में डिवाइड़ीड है कैलकुलेबल रिस्क और इनकालकुलेबल रिस्क में अगर आपका management अच्छा है तो आप किया करोगे ज्यादा profit कम आओगे इन秋üsalities में अगर आपने मेनेज इच्छा कर लिया तो आप क्या कमाओगे ज्यादा profits कम फुवाओगे तीक हो दाको समझ में आ गया ठीक है उसके बाद küsl पीटर innovation theory of profit अगर आपने calculate केज लिया अगर आप calculate नहीं की आप होच करने नहीं अ Trump के कुलेच आप सभी calculate करें सभी सब्सक्राइब होच सभी ने राबर प्रोप्वट कमा यदि यहां पर दो बात आंसा इसका इसा इसका को calculate नहीं किया जा सकता उसमें आपका management कितना successful है उसी के according आपका profits आपका कमाया जाएगा ठीक है उसके बाद आए शुमपीटर शुमपीटर theory of innovation यह देखो entrepreneurship में बहुत जादा यूज होता है शुमपीटर theory of innovation शुमपीटर शुमपीटर ने क्या का innovation का मतलब होता है चेंज नहीं नहीं चीजे डवलप करना इसने का अब देखो Nokia company थी देखिया आपने अभी नहीं सुना है और सबसे पहले फोन इसी के आये थे आये थे लैप्टोप में सबसे ज्यादा फोन पहले किसके आये थे डेल से भी पहले किसके आये तो बंद हो गया हो चलो छोड़िया पीशका देखो Nokia जो है आपके पास Nokia देखो Samsung भी आपके एक एक जामपल है Nokia जो आपकी company है विए सबसे ज्यादा हाई market था इसका बहुत ज्यादा अच्छा market था लेकिन क्या वाइस ने time के साथ अपने आपको innovate नहीं किया पुरानी traditional जो टैक्निक उसके साथ ही चलते रहे तो इसलिए market से बाहर हो गए जो नही आपने आपको उसके according adjust कर लिया develop कर लिया innovate कर लिया उन्होंने ज्यादा ज्यादा प्रफिट कमाई एपल्स क्या हो गए इसके आपके दूसरे आ गए और बहुत सारी company जागी से Samsung ने थोड़ा बहुत adjust करने की कोसिस के लिकिन पिछड़ गई है यानि यह क्या कहता है जिसने ज्यादा innovations करोगे उतने ज्यादा आपके प्रोफिट कमाई जाएंगे ठीक है अब समझ में और एक लास्ट है इसमें monopoly power as a source of profit monopoly power as a source of profit source of profit monopoly power as a source of profit यह कहता है देखो अब मेरी बात ध्यान से सुनो Reliance Zio के पास total market का almost 60% share है तो profit भी ज्यादा यही कमाएगी है ना जिसके पास जितनी monopoly power होगी उतना ज्यादा profit कमाएगा तो यह थी किसकी आपकी यह थी सारी theory of profit ठीक है उसके बाद देखिए अब आपका बात समझी है आपने जो पढ़िया आज क्या क्या पढ़ा है कौन कौन सी थी पढ़ी है देखो आपने सबसे पहले पढ़ा देखों किस कौन सी किसके बेस पर है सबसे पहले आपने पढ़ा रेंट ठीट ठीट एक जैसे अबलीटी होगी वैसा उसको रेंट मिलता है उसी तरीके से एंटेपर्नेर्स जितना विजिबल होगा उसके उतने ज्यादा प्रोफिट कमाए जाए ठीक है उसके बाद आए ऐग्लार्क ठीट नहीं क्या का वह एनवार्मेंट डाइनेमिक है धानेमिक एनवार्मेंट है तो आप और जिस्ट करो प्रोफिट ज्यादा कमाऊ गया इंगे स्ट्याटिक होता तो प्रोफिट में चेंज यहीं होता ठीक है क्योंकि डायने का मतलब पॉपुलेशन चेंज होई है टेकनोजी चेंज हुई है यह आपके डाइने क्या का और रिस्क उठाएगा किसने है लेकिन दो पार्ट है कैल कुलेबल से कोई परक नहीं परता सब ने कल्कुलेट कर लिया इनकल को लिए इसका मेनेजमेंट ऐचाहा उतना ही प्रोफिट कमाएगा लास्ट में पढ़ा शुम्पिटर की इनोवेशन तेहोरी आपने आपका एक आई मोनोपोली पावर एजी सोर्स जिसके पाँ इतनी मोनोपोली उसके उतना ही ज्यादा प्रोफिट क्यामाई है ठीक है